Hello and welcome to my channel Apna insurance Wala. Hello friends, आज मैं आपको LIC की FD के बारे में बताऊंगी, जिसमें आप एक बार पैसा जमा करके बहुत अच्छा रिटर्न ले सकते हैं। ये है LIC का single premium endowment plan table number 917। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें और लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। और अगर आप इस चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल में आपको LIC और Insurance से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन मिलेगी। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अगर आप अपने बच्चे की शादी के लिए या किसी और ज़रूरत के लिए बैंक में FD करना चाहते हैं तो यहाँ LIC का FD का बहुत अच्छा ऑप्शन है, क्योंकि इसमें आपको FD के फ़ायदे तो मिलते ही हैं, लेकिन साथ ही साथ आपका लाइफ का रिस्क भी कवर होता है। फ्रेंड्स, अगर आप बैंक में फिक्स डिपॉजिट करते हैं और कोई भी मिसहैपनिंग होने पर परिवार को सिर्फ जमा किया हुआ पैसा और उसमें कुछ ब्याज जुड़कर मिलता है, जबकि LIC की FD में आपको सम एश्योर्ड मिल जाता है, जो कि आपके जमा किए हुए पैसे से बहुत ज़्यादा ही होता है। इस प्लान में आपको सिर्फ एक बार लगभग one lakh eighty one thousand rupees जमा करने हैं और 25 साल बाद आपको मिलेंगे टेन लाख सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़। आइए इस प्लान को हम डिटेल में समझते हैं। ये है LIC का single premium endowment plan table number 917, जिसमें मिनिमम एंट्री एज है 90 डेज और मैक्सिमम एंट्री एज है 65 इयर्स। ये प्लान आप 90 दिन के बच्चे से लेकर 65 इयर्स के व्यक्ति को दे सकते हैं। इस प्लान का टर्म 10 साल से लेकर 25 साल का है। इस प्लान में मिनिमम मैच्योरिटी एज 18 इयर्स और मैक्सिमम मैच्योरिटी एज 75 इयर्स है। मतलब अगर आप एक साल के बच्चे को प्लान ले रहे हैं तो आपको टर्म इस तरह से चूज़ करना है कि मैच्योरिटी पर वो 18 इयर्स कंप्लीट हो चुका हो, आप उसके 17, 18 या उससे ऊपर का टर्म ले सकते हैं। इसी तरह अगर आप 60 साल के व्यक्ति के लिए प्लान रहे, ले रहे हैं तो टर्म 15 साल से कम का लें, जिससे वो मैक्सिमम मैच्योरिटी एज 75 को क्रॉस ना करे। इस प्लान में minimum sum assured 50,000 and maximum sum assured की कोई लिमिट नहीं है। आप इसमें एक साल बाद लोन ले सकते हैं और इसको किसी भी टाइम पे सरेंडर कर सकते हैं। आइए एक एग्जांपल से समझते हैं। एक मिस्टर राजेश है जिनकी उम्र 25 साल है। उनको एक बार में, सिर्फ एक बार में one lakh eighty two thousand eight hundred seventy five rupees जमा करने हैं और 25 साल बाद उनको मिलेंगे टेन लाख सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़।
यदि मिस्टर राजेश को कुछ हो जाता है, उनके साथ कोई मिसहैपनिंग हो जाती है, तो उनके परिवार को सम एश्योर्ड यानी four lakh rupees plus bonus plus additional bonus मिल जाएगा। यही पॉलिसी अगर मिस्टर राजेश अपने बेटा या बेटी जो दो साल के हैं उनके लिए लेते हैं तो भी सिर्फ एक बार पैसा जमा करना होगा one lakh eighty thousand six hundred eighty one rupees और पच्चीस साल बाद उनको मिलेंगे टेन लाख सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़। बच्चे के नाम पर पॉलिसी लेने पर कम एज के कारण प्रीमियम कम आता है, पर बच्चे के केस में दो साल पूरे होने पर या उससे आठ साल की एज पर ही रिस्क कवर स्टार्ट होता है। इस पॉलिसी में वन टाइम सेविंग है, इसलिए ग्रेस पीरियड नहीं है, पर पंद्रह दिन का लुकआउट टाइम है, मतलब पंद्रह दिन के अंदर अगर आपको पॉलिसी नहीं समझ आती है तो आप पॉलिसी को वापस भी कर सकते हैं। सो थैंक यू फ्रेंड्स, इस वीडियो से रिलेटेड किसी भी डाउट के लिए कमेंट सेक्शन में कमेंट करिए। Thank you for watching. Please like, subscribe, share and press the bell icon.